Hello friends, welcome to Trendline Stocks. Covid का नया वेरिएंट यानी कि ओमिक्रॉन जिसका नाम दिया गया है, वो किस तरीके से एक्चुअल में इंपैक्ट डालेगा किसी ह्यूमन बॉडी को, उसका तो अभी बहुत ज्यादा रिसर्च बाकी है और उसके रिजल्ट्स बाकी हैं देखने, लेकिन मेंटली साइकोलॉजिकली उसने एक नेगेटिव इंपैक्ट डालना शुरू कर दिया है ह्यूमन ब्रेन्स के ऊपर। इस वीडियो में आपको एक छोटी सी रिलैक्सिंग न्यूज दिखाने जा रहा हूं, यानी कि आप ये तो नहीं कह सकते कि देखिए यहां बहुत बड़ी खबर है, लेकिन हां अगर ऐसे माहौल के अंदर, ऐसे डर के माहौल में एक छोटी सी उम्मीद की किरण भी दिखाई दे जाए पॉजिटिव न्यूज की, तो वो मेरे ख्याल से देखिए बहुत इंपॉर्टेंस और बहुत ज्यादा मायने रखती है। तो एक अच्छी न्यूज, एक गुड न्यूज मैं कहूंगा, वो मैं आपको दिखाने जा रहा हूं इस वीडियो के अंदर। लेकिन उस गुड न्यूज को देखने के लिए आपको इस वीडियो को एंड तक देखना होगा, क्योंकि इस वीडियो के एंड में वो न्यूज मैं आपको दिखाने वाला हूं। फिलहाल यहां पर मैं बात कर रहा हूं देखिए TATA MOTORS लिमिटेड के स्टॉक के बारे में। TATA MOTORS लिमिटेड के स्टॉक के बारे में टेक्निकली तो बात करेंगे करेंगे, साथ में थोड़ा सा मैं आपको यहां पर एक फंडामेंटल लुक देना चाहता हूं। हालांकि मैं कोई बहुत ज्यादा डीप में नहीं जाऊंगा, लेकिन फिर भी मैं आपको बताना चाहता हूं कि ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर हिंदुस्तान में क्या हो रहा है। देखिए ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर एक ट्रांजिशन आया, वो अभी कुछ साल पहले की मैं बात बता रहा हूं, तकरीबन पांच से छह साल भी शायद मैं कहूंगा ज्यादा हो जाएंगे, चार से पांच साल ही बोलेंगे, कि वहां पर लोगों को सिडान क्लास से ज्यादा पसंद आने लगी क्या, बेसिकली एसयूवी कारें, ठीक है ना। एसयूवी का चलन बहुत ज्यादा बढ़ गया एंड एसयूवी के अंदर अफोर्डेबल बनाने की होड़ लगने लगी। महिंद्रा ने बहुत अफोर्डेबल कार्स निकाली, TATA ने भी कोशिश करी निकालने की। अब देखिए अफोर्डेबल बनाने के चक्कर में परफॉर्मेंस के ऊपर भी ध्यान देना जरूर होता है। ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ अफोर्डेबल बना दें, क्योंकि एसयूवी क्लास एक हैवी मेंटेनेंस मांगती है। अगर आप उसको मेंटेनेंस नहीं देंगे उस तरीके की तो डेफिनेट सी बात है वो कार फिर कामयाब नहीं हो पाएगी। लेकिन एक चीज हमने जरूर देखी है कि जो एक क्लास का ट्रांजिशन हुआ है सिडान से एसयूवी की तरफ, उसने काफी बड़ी-बड़ी कंपनीज को खत्म करके रख दिया। आपको ये जान के हैरानी होगी कि फोर्ड ने अपना मैन्युफैक्चरिंग प्लांट इंडिया से बंद कर दिया है। अगर मैं बात करूं होंडा की, तो होंडा भी बिल्कुल पूरी तरीके से पिछड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। जो नोएडा का प्लांट है, जो जितनी नॉलेज मुझे है, जितनी न्यूज की नॉलेज मुझे है, मुझे सुनने में आया कि होंडा ने भी मैन्युफैक्चरिंग काफी हद तक रिड्यूस कर दी है, क्योंकि ये जो दो कारें हैं इसका देखिए फोर्ड के पास में एसयूवी बहुत अच्छी तरीके से ये लोग कंडक्ट कर रहे थे, लेकिन इन्होंने देखिए ज्यादा वेरिएंट्स नहीं निकाले अपनी एसयूवी के, तो इनको यहां पर एक घाटे का सामना करना पड़ा। साथ ही में होंडा की बात करें तो होंडा तो शुरुआत से ही सिडान के ऊपर स्टिक होते हुए दिखाई दिया है। उसने एसयूवी के ऊपर कभी भी इतना जोर नहीं दिया कि वो अपने बिजनेस को एसयूवी की तरफ ट्रांजिट कर पाए।
अब बात करते हैं अगर मारुति सुजुकी की, तो मारुति सुजुकी के अंदर भी आपको कोई इतना ज्यादा डेवलपमेंट नहीं दिखाई देगा ईवी को लेके, क्योंकि अब अगर हम बात करें कि ईवी एक ऐसा सेक्टर है जो शायद इंडिया के ऑटोमोबाइल सेक्टर को एक नया जामा पहना सके, यानी कि एक नया पेज उसके ऊपर लिखा जा सके। लेकिन मारुति की बात करें तो कोई बहुत ज्यादा डीप इनोवेशन या फिर बहुत ज्यादा एक्सट्रीम जिसको हम कहते हैं वहां पर डेवलपमेंट्स आपको नहीं दिखाई दे रहे। तो अल्टीमेटली जो बड़ी कंपनीज है Ford, Honda and Maruti India के अंदर जो गाड़ियां बेचती हैं उसके अंदर से आपको कोई प्रोमिनेंट चेंज नहीं दिखाई दे रहा। मारुति का बोलबाला इसलिए है क्योंकि मारुति सुजुकी एक इंडियन जॉइंट वेंचर के साथ में है, इंडियन स्टॉक मार्केट पर लिस्टेड है और क्योंकि अफोर्डेबल गाड़ियों में सबसे ज्यादा गाड़ी बनाने वाली और बेचने वाली दुनिया की एकमात्र गाड़ी है, एकमात्र कंपनी है। लेकिन अगर ऑन the other hand आप देखें TATA MOTORS, TATA MOTORS एक इंडिया का ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर है गाड़ियों के, अगर आप उससे नजरिए से देखेंगे, जिनके पास में इन हाउस एवरीथिंग है, रिसर्च टीम है, एंड उसके बाद में अगर आप देखें ईवी को लेके इनके पास में एक स्पेशल इकोसिस्टम है कि जो ईवी में, ईवी की व्हीकल्स में जरूरत होती है जिन जिन कंपोनेंट्स की, वो सारे कंपोनेंट्स ये खुद मैन्युफैक्चर करेंगे और खुद ही कंज्यूम करेंगे एंड रिसाइकल होने पर इन्हीं की कंपनी वापस से उस इकोसिस्टम के थ्रू उस ईवी के कंपोनेंट को वापस से रीयूज भी करेगी। तो ऐसा इकोसिस्टम जो इन्होंने बना लिया है Tata power, Tata steel, Tata chemical, Tata Motors के द्वारा, वो इकोसिस्टम किसी और कंपनी के पास में दुनिया में नहीं है। I am not talking about India, I am talking about in world, क्योंकि अगर किसी भी कंपनी को बैटरी लेनी है तो वो किसी और कंपनी पर डिपेंडेंट है, किसी कंपनी को स्टील लेना है तो वो किसी और कंपनी पर डिपेंडेंट है, और किसी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी को अगर बेसिकली कोई हार्नेस लेना है, कोई कंपोनेंट लेना है ईवी के लिए, तो वो भी किसी तीसरी या चौथी कंपनी के ऊपर डिपेंडेंट है। लेकिन अगर सबसे कम डिपेंडेंसी इस वक्त ऑटोमोबाइल सेक्टर के अंदर किसी कंपनी की है जो पूरी दुनिया में काम करती है तो वो TATA है। फाइन। एंड TATA के रिसेंट जो एक्विजिशंस है लैंड रोवर एंड जैगुआर के, वो आज तो भले ही आपको लॉस में दिखाई दे रहे हैं, बट जब भी ये बेसिकली ऑटोमोबाइल सेक्टर के ऊपर से काले बादल हटेंगे तब सबसे बड़ा नाम आपको TATA का ही दिखाई देगा। वो कंपनी आप देखिए जो ईवी सेक्टर के अंदर इस वक्त दुनिया में सबसे ज्यादा नाम कमा रही है, उस कंपनी का नाम है टेस्ला। समझिए, टेस्ला बेसिकली बिल्कुल नई कंपनी है जिसके पास में कोई एक्सपीरियंस नहीं था, सिर्फ पैसे के दम पर उन्होंने टेक्नोलॉजी बनाई, खड़ी करी और बहुत तेजी से वो आगे बढ़े क्योंकि उन्होंने अपने प्रोडक्ट को एक यूनिकनेस दी है। इसी तरीके से TATA के अंदर जो डेवलपमेंट चल रहे हैं, मैं ये समझता हूं कि बहुत बड़े लेवल पर अगर हम वर्ल्ड में ना भी देखें तो इंडिया के अंदर ये जो सेल्स एक्वायर करती थी मारुति, जो सेल्स एक्वायर करती थी फोर्ड एंड होंडा, ये सारी सेल का एक मेजर कंपोनेंट आपको TATA के अंदर आता हुआ दिखाई देगा। ये बात बहुत ज्यादा गहराई से समझने वाली है क्योंकि जब देखिए पिछले एक साल से चिप शॉर्टेज की वजह से हमें पता था कि इनके रिजल्ट्स अच्छे नहीं आएंगे ऑटोमोबाइल सेक्टर में, एंड वहां पर भी स्टॉक मार्केट ने हर एक पिछले तीन क्वार्टर से लॉस में TATA की TATA Motors, लेकिन पिछले तीनों क्वार्टर से अगर आप इसके स्टॉक प्राइस देखेंगे तो हर एक तरीके से आपको ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाई देगा। मैंने खुद ये चीज बोली थी अपनी वीडियो में कि रिजल्ट की वजह से हो सकता है TATA MOTORS जो है अच्छा खासा डिप दिखा दे, बट एक्चुअली में उसके अपोजिट हुआ था, बिल्कुल स्टॉक जो है यू टर्न लेके ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखाई दिया था। तो वो क्यों, क्या बेसिकली उसके पीछे वजह थी? वो था एक प्रॉमिस जो TATA MOTORS अपने ग्राहकों से, अपने शेयरधारकों से करके बैठी है कि आज नहीं तो कल फ्यूचर में डेफिनेटली TATA MOTORS एक इस तरीके से उभरती हुई कंपनी दिखाई देगी जो मेरे ख्याल से टेस्ला को टक्कर दे। एंड सबसे बड़ी बात क्या है, देखिए ईवी सेक्टर के अंदर जो सरकार की अब यहां पर बेसिकली एक ड्राइव सामने आ रही है कि खुद सरकार ये चाहती है कि ज्यादा से ज्यादा लोग अपने फॉसिल फ्यूल्स के व्हीकल्स को स्क्रैप करें और ईवी के ऊपर जाएं। फाइन, उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए सब्सिडी जा, दी जा रही है, जमीनें दी जा रही हैं, लैंड एक्विजिशंस किए जा रहे हैं। तो वहां पर जब एक सरकार की, सेंट्रल गवर्नमेंट की इच्छा शक्ति है उस चीज को कन्वर्ट करने की, तो जो प्लेयर्स प्रोमिनेंटली उस डिवीजन के अंदर काम कर रहा है उसको सबसे ज्यादा फायदा मिलेगा। तो मैं समझता हूं कि यहां पर आज बेसिकली पर्टिकुलरली मैं टेक्निकल व्यू से ज्यादा आपको ये जोर दे रहा हूं कि अगर ये TATA MOTORS का स्टॉक गिरता है तो आपको ज्यादा से ज्यादा बाय करके उसको अपने पोर्टफोलियो के अंदर ऐड करना चाहिए लॉन्ग टर्म के लिए। ये स्टॉक किसी टाइम में मारुति सुजुकी की बराबरी करेगा स्टॉक मार्केट के अंदर। जिस तरीके से पांच छह हजार सात हजार की रेंज में वो स्टॉक चला करता है, उसी रेंज में आपको ये स्टॉक आके दिखाई दे जाएगा। तो लॉन्ग टर्म की अगर आप बात माने तो देखिए गिरने पर घबराएं नहीं, इसको एवरेज करें। मैं बहुत कम स्टॉक्स ऐसे बताता हूं आपको जब मैं आपको ये सलाह देता हूं कि अगर वो स्टॉक गिर रहा है तो उसको खरीद लीजिए और एवरेज कर लीजिए, लेकिन यहां पर ये स्टॉक मैं आपको बता रहा हूं, ये स्टॉक है एवरेज करने लायक। तो इस बात को ध्यान रखिएगा। बहुत जबरदस्त रिजल्ट्स एंड बहुत जबरदस्त इसकी जो प्रोग्रेस है वो होने वाली है आने वाले पांच से दस सालों के अंदर। अब बात कर रहे हैं, देखिए TATA MOTORS, I think ये डीवीआर खुल गया, मैं TATA MOTORS एक्चुअली आपके सामने लगा लेता हूं और किस तरीके का चार्ट स्ट्रक्चर है, तो उन लोगों के लिए जो एक्चुअली शॉर्ट टर्म की ट्रेड लेना चाह रहे हैं उनके लिए थोड़ा सा यहां पर ये वीडियो हेल्पफुल होती हुई दिखाई दे। TATA MOTORS के अंदर सात परसेंट की मेजर गिरावट यहां पर देखने को मिली है कल छब्बीस तारीख को। आप देखिए तैंतीस रुपए का क्रैक आया है एंड क्लोजिंग जो है फोर सिक्सटी रुपीज पर हुई है। तो प्रीवियस क्लोज four ninety two rupees पर था एंड इस बार की जो क्लोजिंग है फोर सिक्सटी पर है, तो काफी अच्छा सात परसेंट का क्रैक यहां पर आते हुए देखने को मिला है। किस तरीके से स्टैट्स हैं वो देख लेते हैं, क्या कुछ डिलीवरी परसेंटेज रही है। थर्टी परसेंट के आसपास एक बहुत ही शानदार स्ट्रॉन्ग परसेंटेज में बोलूंगा डिलीवरी की यहां पर दिखाई दी है। सेवनटीन्थ ऑफ नवंबर का है five hundred thirty six point seven zero का इसका फिफ्टी टू वीक हाई, यानी कि इसी महीने दस दिन पुराना फिफ्टी टू वीक हाई भी है, और वन हंड्रेड फिफ्टी सेवन का फिफ्टी टू वीक लो है ट्वेंटी सेकंड ऑफ दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी का, यानी कि पिछले साल का। तो ये TATA MOTORS के स्टैट्स आते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब मैं देखिए आपको दिखा देता हूं बेसिकली यहां पर टेक्निकल स्ट्रक्चर क्या है।
ट्वेल्थ ऑफ अक्टूबर के बाद में थर्टींथ ऑफ अक्टूबर को इतना बड़ा गैप आपको दिखाई दिया था TATA MOTORS के अंदर। एंड ये जो गैप होता है ये during the trading course of that particular run, चाहे वो बुल रन हो चाहे वो बेयर रन हो, ये बेसिकली फिल जरूर होता है। एंड अभी जो सिचुएशन है वो यही है कि इस गैप को फिल करता हुआ दिखाई दे रहा है स्टॉक प्राइस। अपने 10 डेज के एंड 20 डेज के दोनों ही एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को ब्रेक करके नीचे आ गया और बहुत जल्द अपने 50 डेज के एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को अप्रोच करने की कोशिश कर रहा है। वीक स्ट्रक्चर है और अगर आप देखेंगे तो इस 90 डिग्री मूव के बाद में इसने गिरावट नहीं दिखाई थी, कंसोलिडेट हुआ था और अब ये डबल टॉप का फॉर्मेशन यहां पर बना रहा है। तो डबल टॉप की फॉर्मेशन क्लियरली आपको दिखा रही है कि स्टॉक के अंदर वीकनेस है और इसकी नेक लाइन में यहां पर ड्रॉ करूंगा क्योंकि एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट हो जाता है, इंपॉर्टेंट लेवल हो जाता है, जिनके ऊपर इसने अभी क्लोजिंग दी है तकरीबन 460 रुपीस के लेवल्स हैं। एंड 460 से लेके अगर ये टॉप लेवल्स अगर आप देखेंगे कितने हैं, तकरीबन 90 रुपीस ऊपर, 80 रुपीस ऊपर ये बेसिकली टॉप लेवल्स हैं। ये मैं टू बी वेरी प्रिसाइज आपको दिखा देता हूं फोर फाइव हंड्रेड एंड फोर्टी के। तो अप्रोक्सीमेटली आप कह सकते हैं 80 रुपीस का क्रैक अभी और स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकता है इन लेवल से, जिस टाइप की कंडीशन अभी यहां पर बनी हुई है। तो मोर और लेस अगर यहां पर आप एक, अ, ट्रेडिंग बेट ले रहे हैं तो मुझे लगता है कि 50 डे में कोई बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट की तरीके से काम नहीं करेगा, क्योंकि अब ये अपने गैप को सबसे पहले फिल करेगा और क्योंकि यहां पर एक प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। बहुत लंबे टाइम से हाई वॉल्यूम्स के साथ में इसके प्राइस ने कोई बड़ा डिप नहीं दिखाया है एंड वॉल्यूम्स का एक्यूमुलेशन हुआ है। तो आरएसआई भी आप देखिए संकेत दे रहा है कि आरएसआई इसका नीचे जा रहा है तो स्ट्रेंथ खो रहा है। इसलिए मुझे लगता है कि देखिए इन लेवल से तकरीबन 70 टू 80 रुपीज नीचे तक के भी टारगेट आपको देखने को मिल सकते हैं। तो यहां पर शॉर्ट सेलिंग की ही सलाह आती हुई दिखाई दे रही है। एक चांस है कि हो सकता है यहां से रिवर्सल ले जाए, लेकिन उसकी उम्मीद अभी तो फिलहाल बहुत कम है। कोई गुड न्यूज मार्केट के अंदर एक टर्न अराउंड ला दे तो वो अलग बात है। तो अगर हम लोग इसके टारगेट्स लें कि अगर बहुत ही ज्यादा देखिए ये क्रैक होता है तो 380 तक के भी टारगेट आपको देखने को मिल सकते हैं इस स्टॉक के अंदर। ध्यान रखिएगा 380 तक के भी टारगेट इस एम पैटर्न की वजह से देखने को मिल सकते हैं। अगर आप इसको शॉर्ट करना चाहते हैं तो यहां पर शॉर्ट करने की मैं आपको सलाह नहीं दूंगा। मेरे जो बेस्ट पॉसिबल स्ट्रैटेजी रहेगी वो ये रहेगी कि एक बार 50 डेमा को क्रॉस कर जाए नीचे की तरफ। अगर 50 डेमा को क्रॉस करता है जो अभी 446 पर है तो और भी ज्यादा कन्विक्शन आ जाएगा कि स्टॉक के अंदर वीकनेस और ज्यादा बढ़ सकती है। तो ये जो 50 डेमा है 446 रुपीस का है, इसको क्रैक करते ही आप यहां पर शॉर्ट सेल कर सकते हैं। आपका जो, अ, स्टॉप लॉस रहेगा क्लियरली वो ये स्टॉप लॉस रहेगा। शॉर्ट साइड के अंदर देखिए ऊपर का स्टॉप लॉस होता है तो 460 के स्टॉप लॉस के साथ में 446 के नीचे निकलते ही आप शॉर्ट कर सकते हैं।
पहला टारगेट जो है वो एटलीस्ट आपको चार सौ रुपए का आता हुआ दिखाई दे जाएगा। तो टारगेट वन वुड बी four hundred rupees और फोर हंड्रेड रुपीज के नीचे अगर निकलता है तो थ्री एट्टी के लेवल से कहीं ना कहीं रिवर्सल लेता हुआ दिखाई दे सकता है। तो यहां पर वीकनेस है, टेक्निकली बहुत ज्यादा दिखाई दे रही है और इसी बीच के अंदर आप तकरीबन 50 से 60 रुपए के प्रॉफिट्स इजीली, 50 से 60 पॉइंट्स का प्रॉफिट इजीली आप कमा सकते हैं, जो स्ट्रक्चर यहां पर आता हुआ दिखाई दे रहा है। बट क्योंकि शॉर्ट सेल के अंदर आप जा रहे हैं इसलिए स्टॉप लॉस लगाना और भी ज्यादा बेहद जरूरी हो जाता है। तो विदाउट स्टॉप लॉस तो आप यहां पर बिल्कुल भी कोई पोजीशन नहीं बनाएंगे। 460 का स्टॉप लॉस, 446 के नीचे की एंट्री एंड पहला टारगेट 400 का आपको देखने को मिल सकता है TATA MOTORS में। ये बेसिकली टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से पॉइंट्स आते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो फाइनली आप TATA MOTORS में इस तरीके से कोई ट्रेड ले सकते हैं अगर आप ट्रेडिंग का व्यू बना रहे हैं। तो ये बात होगी। देखिए TATA MOTORS की मैं बात कर रहा हूं उस गुड न्यूज की जो मैंने इस वीडियो के स्टार्टिंग में बताई थी। आज है 27 तारीख, फाइन, ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ नवंबर। कल ये न्यूज आई थी, परसों इनफैक्ट ये न्यूज आई थी जिसकी वजह से मार्केट्स ने इतना ज्यादा डिप दिखाया था। लेकिन यूके के साइंटिस्ट क्या कह रहे हैं? यूके के साइंटिस्ट कह रहे हैं कि बेसिकली वैक्सीन जो है वो ओमिक्रॉन के लिए असरदार साबित रह सकती हैं। जो अफवाहें फैलाई जा रही हैं कि वैक्सीन उनके ऊपर असर नहीं करेंगी, ऐसा एक्चुअली नहीं है। The new potentially highly transmissible variant of COVID-19 named Omicron by WHO is not a disaster as vaccines are still likely to protect against the serious disease from it, a UK scientist who advises the government said on Saturday. जो यूके की गवर्नमेंट को एडवाइस करते ऐसे एक साइंटिस्ट ने स्टेटमेंट दिया है कि इतना ज्यादा भी पैनिक होने की जरूरत नहीं है, वैक्सीन इनके ऊपर, इसके ऊपर असर करेगी और इतनी ज्यादा सीरियसनेस आने की नौबत आपको नहीं आएगी अगर कोविड आपको लग भी जाता है, पकड़ भी लेता है। तो क्लियरली देखिए इन्होंने यहां पर एक चीज और लिखी है, वो भी मैं आपको बता देता हूं। Immunity from vaccination is still likely to protect you from severe disease. You might get a sniffle or a headache or filthy cold, but your chance of coming into hospital or intensive care or sadly dying are greatly diminished by the vaccine and still will be going into the future. तो ये क्लियरली यहां पर लिख रहे हैं कि हो सकता है आपको हेडेक हो, कोल्ड हो या फिर बेसिकली थोड़ा और प्रॉब्लम हो, लेकिन इस टाइप की कोई सिचुएशन कि आपको हॉस्पिटल जाना पड़े या उससे बियॉन्ड की कोई सिचुएशन आए, वो आपको नहीं होगी अगर आपने वैक्सीन लगा रखी है। ये एक प्रिलिमिनरी ऑब्जर्वेशन उनका है, एक प्रिलिमिनरी आप कह सकते हैं कि बेसिकली आंसर है उस क्वेरी का जो सबसे ज्यादा यहां पर आती हुई दिखाई दे रही थी यूके की तरफ, क्योंकि साउथ अफ्रीका के अंदर सबसे ज्यादा ट्रैवलर्स अगर होते हैं तो वो यूके के होते हैं। तो एक बहुत अच्छी और राहत की बात है कि अगर इसके ऊपर आगे स्टडी चलती है इस स्टेटमेंट को आगे प्रोसीड किया जाता है एंड रिजल्ट्स देखे जाते हैं, जिसके अंदर तकरीबन अभी चौदह दिन का टाइम लगेगा और थोड़ी सी ज्यादा डीप नॉलेज आने में, तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव इंस्टेंस यहां से क्रिएट किया जा सकता है। तो ये न्यूज भले ही कोई बहुत ज्यादा राहत नहीं दे रही है, लेकिन अगर यूके के साइंटिस्ट जो गवर्नमेंट को एडवाइस करते हैं उनका ये स्टेटमेंट आ रहा है तो एटलीस्ट इसको नकारा भी नहीं जा सकता। तो मैं समझता हूं कि देखिए जिस तरीके से डब्ल्यू एच ओ प्रो होके हर चीज को हमें आगाह कराती है, उस तरीके से ये स्टेटमेंट भी ऑन द वर्ल्ड प्लेटफॉर्म सामने आना चाहिए। लेकिन यही है कि देखिए इसके बचाव क्या है उसके ऊपर यहां पर बात करनी चाहिए बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस को। तो आई होप ये न्यूज ने थोड़ा सा तो आपको मेंटली रिलैक्स जरूर किया होगा। ज्यादा जानकारी के लिए आप इस बेसिकली इकोनॉमिक्स टाइम्स डॉट कॉम के आर्टिकल पर आकर पढ़ सकते हैं, UK scientist back vaccine against Omicron, ये बेसिकली टॉपिक है, सत्ताईस तारीख का ही, आज पांच बजे का ये आर्टिकल है। तो आई होप ये वीडियो TATA MOTORS के लिहाज से एंड इस न्यूज के लिहाज से दोनों ही तरीके से आपको अच्छी लगी होगी। और वीडियो अगर अच्छी लगी है तो प्लीज एक लाइक का बटन जरूर दबा के जाएं। अभी तक Trend Line Stocks को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज सब्सक्राइब भी करें। मैं ऐसे ही वीडियोस आप लोगों के लिए डेली लेके आता रहता हूं, सो कोई वीडियो मिस ना हो इसलिए बेल आइकन भी जरूर दबाएं। मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, till then thank you, bye bye.